हलो बच्चों, मैं दीत्ती शर्मा, आज आपको कच्छा नौवी का समाजी विज्ञान पढ़ाने, इसके पहले ही बच्चों मैंने आपको बताया था कि समाजी विज्ञान में चार भागी, एक इत्यास, नागरिक सास्ट, भूगोल और अर्थ सास्ट तो पीटा अपको अर्थ सास्ट पढ़ेंगे, इसके पहले अपको अने लोग तंतर पढ़ा था, वो नागरिक सास्ट के अंतरगत था, आज समाजी विज्ञान में भाग चार अर्थ सास्ट पढ़ेंगे अपको तो पीटा पालंपूर एक गाओ, वहाँ पर क्रस्ती विकास अन्य विकास कैसे हुई ? तो उन्होंने एक कालपनिक कहानी बणाई और उसको व्यक्त किया पालमपूर की एक कहानी है नब ये कालपनिक है बच्चो वहाँ पर छोटे से गाओं में क्रसी का विकास कैसे हुआ और द्यवी क्रसी कैसे हुआ और अन्य चीजों का हतलब नई तकनीक की से क्रसी कैसे की जाए इसका विकास भी उसमें पालमपूर गाओं की कहानी में बताया गया है तो पालमपूर एग गाओं की कहानी है बच्चो यह कहानी अर्ध्रवस्ता के मात्रम से इसको समझाया गया है और यह कहानी कैसी है बेटा? कालपनिक है पालमपुर में खेती प्रमुक्रिया है पतलatisf पालमपुर गाओं है वहाँ पर खरसी खेती जो होती है वो एक प्रमुक्रिया है तोटि गाओं के लोग पहले खरसी ही करते हैं जबकि अन्य कोई के लिए जैसे लगू हिस्त्रिय, वी निर्मान, डेरी, परिवाहन, महाँ पर आदी सब चीजे कैसी हैं, सीमित इस्तर पर की जाती है। महाँ उत्पादन के लिए विभिन्य प्रकार के संसादनों की क्या होती है, आवर्शक्ता होती है। तो सबसे पहले जो संसादन होते हैं प्राक्टिक संसादन, जो अपन को प्राक्टिक द्वारा प्राप्त होते हैं, बस्तू और सेवाओं को उत्पादित बस्तू करने के लिए विभिन्य संसादन किस प्रकार से समायुजित होते हैं, महाँ पालंपूर गाओं के आसपास के क तो यह एक कालपनी कथा बनाकर उन्होंने व्यक्त किया है कि वहां पर क्रसी काल पर कैसे विक्सित हुआ सड़क वा अन्न वस्तुओं से लगी तो वहां पर बैल गाड़ी से लेकर वाहन कोई भी वाहन साइकल, मोटर साइकल, जीट, ट्रक एक गाउं में दूसरे गाउं जाने के लिए विभिन ने जाती की लोग रहते हैं लगब उस गाउं में कित्ते लोग रहते हैं चार्सों में वहां पर उसका विकास है भारत के गाउं में खेती उत्पादन प्रमुख गतिविधी होती है मतलब भारत देश है वहां के गाउं में जो खेती होती है वहां पर प्रमुख गतिविधी में आता है उत्पादन गतिविधी में उन्हें गैर क्रसी क्रियाएं भी निर्मा परिवाहन, दुकानदारी, आदी सामिन है, वहा पर छोटे छोटे लगूत, परिवाहन हैं, दुकाने हैं, वहाँ पर उस गाउं में सचीजी क्या है, सामिन है, उत्पादन के बारे में कुछ समान जानने के लिए दो प्रकायर की किरियाओं पर विचार हम कर सकते हैं, पहला ह तो छोटे से गाव में उत्पादन कैसे किया जाता है और उत्पादन वहाँ पर कैसे होगा तो उत्पादन का उत्पादन क्या होता है ऐसी बस्तू और सेवां को उत्पादित करना जिसके हमें क्या होती है आवशक्ता होती है बस्तू उत्पादन के लिए चार चीज़ों की आवशक्ता होता है वह भी बस्तू हो बेटा उसकी उत्पादन के लिए चार चीज़ों की क्या होती है आवशक्ता होती है पहली आवशक्ता है भूमी भूमी तथा अन्य प्राक्तिक संसादन जैसे जल वन खनिज यह सब क्या ह किरेंगे तो अपनों जलखी आवश्यक्ता है कि दूसरी आवश्यक्ता हम लोगों से आपन काम ले भी म्या अरुराप जरूरी रिया में। बहुत जादा पड़े लिखें कर्म लें।। जो थोड़ा पहात पढ़ा हूं, वो ध इसमले क्रीव में सालरीक कारी करने के लिए, वर ब्रतेक क्रीवें, फोड़िक कारने के लिए, जो भी काम करना, श्रमिक की आवशक्ता हो, विश्रमिक के बिना क्होई भी कारे संबव नहीं, प्रतिक स्वमिक उत्पादन के लिए आवशक संप्रदान करता है तीसरे आवशक रकता है वहतिक भूंजी अथा उत्पादन के प्रतिक स्थर पो आपेक छित कई तरह से आगत मितलब पतक जो पन लागत तक आते हूं, प्लाप न होता है बहुतिक पुझी के अंतरकत कौन कौन सी चीजे आती हैं वो बताएंगे बेटा तो सबसे पहने स्थाई पुझी स्थाई पुझी के अंतरकत आएगा बेटा औजार मसीन भवन अत्यंत साधारन औजार किसान का हल मसीने जन्रेटर कम्प्यूटर आदी इस सब चीजें काम आती रहती हैं क्योंकि एक वार नस्ट होने वाली नहीं है उत्पादन में कई वर्सों तक उनका उप्योग किया जाता है यह कहनाती है इस्थाई पुझी फेर कालसी पुझी कालसी मतला जो समय के साथ बदलती है इनका उप्योग पानी समय समय पर उसमें आएगा माल मुद्रा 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 मिट्टी के उत पादन से जरूरी माल खरीदने के लिए कुछ पैसे की भी आविशक्ता होती है कच्छा माल नगत पैसे कारिसी खुंजी कहलाते हैं और जार मसीन घवन विबिननी क्रियाओं के मतलब क्रियाओं के दौरान ये समाब्त हो जाती हैं चौति आविशक्ता होती है तो अपन किसी चीज में पैसा लगाते हैं उसके वाद अपन उत्पादन करने के लिए भूमि श्रम और भृतिक होज़ एक साथ प्रयोग में ज्यान मतलब उत्यम की आविशक्ता पड़े आजकल मालों पूंजी भी कहा जाता है अपन जो भृतिक पूंजी को एक साथ प्रयोग करने योग बनाने के लिए उत्यम जो लगाते हैं वो मालों पूंजी भी कहा जाता है उत्पादन भूमि श्रम और पूंजी को समायोजित करने वाले संकटन होता है उत्पादन के कारक भी कहा जाता है पालंपुर की खहानी को पढ़ने में पादन की तीन कारफों के बारे में पढ़ा तो भूमिमा अपने ये कारफ पढ़े तीन कारफ हो गए वीटा उसके बाद प्रशी पर आ जाईए प्रशी भूमिमा अपने काई हैं गाव में भूमी का बीघा आदी की जैसे छेत्री कारें के लिए इसका उप्योग किया जाता है एक हेक्टेर सौ मीटर की गुजा वाले वर्प के छेत्र के बराबर होता है छोटे-छोटे खेतों में जो प्रसी कारे करती है हना जिस प्रकार की फसले काई पर उस भूमी पर पैदा की जाती है जैसी सुपजाय उपलब्द होती है उन्हें देखकर पालंपूर कहां है उत्तरप्रदेश के पस्चिम्भाव में कोई भूमी यहां बेकार नहीं छोड़ी जाती है बरसात के मौसम में घरी जुआर बाज्रा की फसले होती है पौधों को पसू के चारे के लिए भी उप्योग दिया जाता है इसके बाद अक्तूबर में यहां आलू की खेती होती है चर्दियों के मौसम में यहां रवी की यहां होती है पूधाद के अट ब्रह के लिए परिवार के खाने के लिए इसान में को तो परीवार की रख लेते हैं और मंदी भी भेजने के लिए एक भी फिर उसके बाद ग्यहूं के खेति ये वाया पर गन्डे का उतपादन भीूता है बारत की सभी गाओं में उच्छ स्टायल विवस्ता है मैदान के अत्रिक्त हमारे देश में 30 छीत्रों में अच्छी सिचाई होती है इसके विप्रीत पठारी छेत्रों में और दक्षिनी के पठार में सचाई कैसी होती है कम देश में आज छेत्रों के खेती मुख वर्षा पर जिन भी छेत्रों जो छेत्रों होते हैं बेटा जहां पर क्रसी कायप निर्भारत होती है वर्षा मुख बर्शा पर निर्वन होती है एक बर्ष में वूमी पर एक से ज़ादा फ़सल पैदा करनी के बहुविधे करने के लिए आपधी चुह कुण ज़दा प्रणाली 6 तरीका विदी फसर प्रणाली दूसरा तरीका है अधिक उपज में खेती में आधूनिक क्रसी का प्रयोग करना मौसम के हमसार फसर उंगाना परांपरा गद्वीजों को सचाई की आवश्रक्ता होती है पिर यहां पर किसानों के पास गाय होती है गाय के गोबर से क्या बनती है खादों गाय के गोबर दूसरा प्राक्तिक खादों का प्रयोग किसानों के पास तक्ताल लब्द खरीदने के लिए उन्हें खरीदना भी पड़ता है फिर है रसायनी कुप्रा रसायनी कुप्रा वो ह आपको पादल बराना है तो रासायनिक उप्रग भी आपको प्योग करने हैं जिसको किसानों ऐसे किसान जो मिट्टी में, मिट्टी में घुल जाते हैं तो तो तुरंत बिलता है मिट्टी में पुलने पर वो मिट्टी लंबे समय तक धारण कर लेती है मिट्टी से निकलकर मुँई जल नदियों और तलावों को प्रदूसित करते हैं रसायनिक मिट्टी में उपस्तित जीवाणों को नस्ट करते हैं, जो नस्ट हो जाते हैं, और कुछ शमय पस्चात मिट्टी अगले दिन की तुल्ला में कब उच्चाओ रह जाते हैं, तब एक बार खेती करने के लिए वो रसायनिक उप्रक एक बार भी उपयोग हो, उसके ब करना होगा, रसायनिक खात के प्रयोग से होती है, कम हो जाती है, अधिक से अधिक रसायनिक उप्रक का प्रयोग करना पड़ता है, इसका मतलब है, खेती के लागत दोहत तेजी से बढ़ रही है, तो अधिक उपजवाले बीज बाले, मतलब खेती को बढ़ाने के लिए और कीटनासर डालना होका जिससे अच्छी आपका क्रसी मतल्जु क्रसी कर रहे हैं आप जिस भूमी पर तो आपको अत्पादन अच्छी मात्रा में प्राप्ट इसके लिए बान, मतल्बिस्ती, सचाई, नहरे जिसरे, अगर आपको खेती करोगे तो पानी भी आवश्लबशी करने के लिए ऊधु कि एक खेती करने के लिए आपको ब्रुमी क्रस के लिए वपर बढ़ाने के लिए ये तो छीजों के आवश्चता होति है जो आख चित्र में देख रहे हुए ज़िस हुपमि किस प्रकार से वित्रित खेती के लिए भूमि कितनी महत्वी थेती में रहे हैं सबी हो वों के पास खेतीके लिए परयागत भूमी नहीं हो though कुछ लोगों के पास भूमी होती है बच्चों कि लोगों के पास भूमी नहीं हो पालंपुर में ऐसे ही पालंपुर गाम की में आपको बहानी बता रहे हुँ ना उसमें 450 परिवार में लगभग एक त्यहाई नहीं है और वो दूसरों के खेतों करते हैं काम करते हैं और अपनी जीवन उपार्जना करते हैं बहुँमे के चोटे-चोटेТак तुकण पर चोटे खेति करते हैं गाऊ के आधि से जुधा चेतर में काफी बड़े आतार के प्राट हैं यो पालम होते हैं मजौले और बड़े खें के परिवार के पास हैं और उसमें गसी करते हैं मौझोले और बड़े किसान होते हैं, तो उसमें खिसानों को क्या मिलती है? श्रम की ववस्तः कौन करता है? जब पर खेतों कि काम करती है, श्रम की ववस्तः उन्हीं से होती है भूमी के पस्चात्श्रम उत्पादं का महत्नूर कारक हुटता है ज्यादा परिश्रम की आविशक्ता होती है तो जो छोटे-चोटे किसान होते हैं परिवार के साथ अपने खेतों में स्वयम काम करते हैं और खेती के लिए आविश्रम की विवस्ता स्वयम ही करते हैं और मोझफ और बड़ी किसान जो होते हैं यह खेतों में काम करने के लिए श्रमिक लगाती तो जिनके पास भूमी नहीं होती है तो फिस्तव की लिए तो आप उच्छी देख रहे होग कुंस उनके बारे में पहले क्या करते हैं पहले क्या पशल पहले अपन हल से खेट जोटते हैं फिर गुआई करते हैं बीज डालते हैं फिर अच्छी उसके लिए आपन इतना सक दवाई डालते हैं और सचाई के लिए आपको फिर उसके बाद कटाई करते हैं अब बच्चों आप पग्रहकार आप इस बीटी पीडियेफ को देखोगे इसके आंसा जो आपको प्रश्न मैंने पूछ रही हूं इसके आंसा इसी में इस्थाई पूंजी क्या है और कारिसील पूंजी क्या है आपको मैंने बताया था है इस्थाई पूंजी तो इस्थाई तो पर और कारिसील पूंजी कच्छे बाल की उत्पादन संगतन का वर्णन कीजिए तब उसपादन संगतन क्या है उसका वर्णन आपको पूरा PDF में सारे आंसार है बेटा आप PDF अच्छे से देखोगे और सारे कॉस्टूम के आंसार आपको कायमि करना है कापी में लितना है और याद करना तीसना प्रश्न है बेटा, खेती के आधूनिक विधी के लिए ऐसे अधिक आगतों की आवश्चता होती है, मतलब खेती की तखनीकी इर्कास के लिए, किस-किस चीज की आपको आवश्चतों से पहलों उपरब सकती, रासायनिक, तयोग और नल फुको द्वारा सचाई, यह स पारी चीज हैं, आप इसको ध्यान से देखोगे, और कॉपी में नोट करो,